स्वागत है गाइस हमारे चैनल में। आज जो है हम प्रतिशत से जो है कुछ सवाल यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, जो विभिन्न एग्जामों में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पे पहला जो क्वेश्चन हमारा है कि छः प्रतिशत का कितना प्रतिशत पाँच प्रतिशत। तो इसको सॉल्व करने का trick है कि यहाँ पे दे रहा है कि छः प्रतिशत का कितना प्रतिशत पाँच प्रतिशत। तो सबसे पहले हम लिखेंगे फाइव प्रतिशत और फिर करेंगे बटे में सिक्स प्रतिशत, ठीक है, और इंटू कर देंगे हम यहाँ पे हंड्रेड कर देंगे। अब यहाँ से जो है पाँच का सौ में गुणा करेंगे तो ये पाँच सौ हो जाएगा और बटा के नीचे जो है छः हो जाएगा। प्रतिशत से यहाँ प्रतिशत कैंसिल हो जाएगा, बचेगा हमारा कितना, अगर इसको हम डिवाइड करें दो से तो ये हो जाएगा हमारा ढाई सौ अपान के यहाँ पे थ्री हो जाएगा। और दो सौ पचास में तीन से अगर हम भाग देंगे तो आंसर जो हमारा आएगा eighty three point three three जो है परसेंट जो है हमारा आंसर आ जाएगा। तो जो हमारा ऑप्शन जो ए है ये हमारा सही आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि 65 ग्राम 2 किलोग्राम के कितने प्रतिशत के बराबर है। ये SSC सीजीएल 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पे दिया है कितना, पैंसठ ग्राम, पैंसठ ग्राम जो है और बटे में कर देंगे दो किलोग्राम, दो किलोग्राम, ठीक है, और इंटू कर देंगे हंड्रेड प्रतिशत। तो यहाँ से जो है हमारा हो गया सिक्सटी फाइव अपान के दो हो गया, और ग्राम को किलोग्राम में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, एक हज़ार से डिवाइड यहाँ कर देंगे और इंटू में ये हो जाएगा हमारा हंड्रेड हो गया। अब ये जो है दो जीरो से यहाँ पे जो दो जीरो हमारा जो है कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा हमारा सिक्सटी फाइव अपान के दो का दस में मल्टीप्लाई करेंगे बीस हो जाएगा, और कैंसिल करेंगे पाँच से तो ये तेरह बार में जाएगा और ये जो है चार बार में जाएगा। तो इतना जो प्रतिशत जो है हमारा आंसर आ जाएगा तेरह बटा के चार प्रतिशत। तो ये जो ऑप्शन सी जो हमारा है ये करेक्ट ऑप्शन है, तेरह बटा के चार प्रतिशत।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि एक गांव में तीस प्रतिशत लोग शिक्षित हैं। यदि गांव की कुल जनसंख्या छह हज़ार छः सौ हो तो उसमें अशिक्षित लोगों की संख्या बताइए। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? तो यहाँ पे जो दिया है कि तीस प्रतिशत लोग जो हैं शिक्षित हैं और कुल जनसंख्या जो है छः हज़ार छः सौ है, तो अशिक्षित की निकालना है। तो यहाँ पे जो है कुल जनसंख्या है, मान लेंगे कि यहाँ पे माना कुल जनसंख्या, कुल जो हमारा जनसंख्या है ये कितना है, तो इसको हम मान लेंगे कि ये सौ प्रतिशत है, ठीक है। अब इसमें जो है अशिक्षित जो हैं और शिक्षित जो हैं अलग-अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे दे रहा है कि तीस प्रतिशत लोग शिक्षित हैं, तो तीस प्रतिशत यहाँ शिक्षित हो गए, यहाँ पे लिख देंगे शिक्षित, ठीक। तो अशिक्षित कितना होंगे, तो सत्तर प्रतिशत बचेगा यहाँ पे, क्योंकि टोटल सौ है, तीस प्रतिशत जब शिक्षित हुए तो सत्तर प्रतिशत जो है अशिक्षित होंगे, यहाँ पे अशिक्षित हो जाएंगे। कितने लोग अशिक्षित हो गए। अब जो निकालना है अशिक्षित लोगों की संख्या निकालना है, निकालना कितना है अशिक्षित, और गांव की कुल जनसंख्या छः हज़ार छः सौ है, तो कुल जनसंख्या जो है हमारा, कुल जनसंख्या जो है यहाँ पे दिया हुआ है कितना, छः हज़ार छः सौ दिया हुआ है, और यहाँ पे कुल जनसंख्या हमने मान लिया है कि हंड्रेड है, यानी कि जो हंड्रेड प्रतिशत है ये बराबर है छः हज़ार छः सौ के। तो एक प्रतिशत किसके बराबर होगा, तो छः हज़ार छः सौ और इसमें क्या कर देंगे हम, डिवाइड कर देंगे सौ से, तो ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, यानी कि एक प्रतिशत बराबर बचा हमारा सिक्सटी सिक्स। तो अशिक्षित हमको निकालना है, क्या निकालना है, अशिक्षित। तो अशिक्षित कितने हैं, सेवेंटी प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत। तो सत्तर प्रतिशत बराबर हमारा कितना हो जाएगा, तो छाछठ और सत्तर से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे हम, तो सत्तर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा जो आंसर आ जाएगा फोर्टी सिक्स और ये ट्वेंटी, चार हज़ार छः सौ बीस आ जाएगा। यानी कि जो अशिक्षित लोग हैं चार हज़ार छः सौ बीस है। तो जो आंसर हमारा हो जाएगा ए वाला जो है चार हज़ार छः सौ बीस हमारा आंसर सही हो जाएगा। एक और trick है इसको सॉल्व करने का।
इस trick से भी आप देख सकते हैं। जैसे इसको एक और तरीके से लगा सकते हैं, यहाँ पे हम बता दे रहे हैं कि अशिक्षित लोग, मान लीजिए कि अशिक्षित जो हैं, अशिक्षित मान लीजिए कि लोगों की संख्या x है, तो अब 6600 का जो है, 6600 का अब अशिक्षित x है जिसमें कह रहा है कि 30% लोग शिक्षित हैं, तो 100 में से जो है हम 30 जो है माइनस कर लेंगे, प्रतिशत जो है x के बराबर आएगा। तो यहाँ पे 6600 का का मतलब गुणा हो जाएगा और 100 में से 30 घटाएंगे तो 70% आ जाएगा, बराबर हो जाएगा x। तो यहाँ से अब जो है हम 6600 इंटू सेवेंटी प्रतिशत को जब हटाएंगे तो बटे में 100 कर देंगे, बराबर हो जाएगा x। एक जीरो से जो है एक जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब यहाँ पे 660 में जब गुणा करेंगे 7 का तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 4620 आ जाएगा। यही जो है हमारा x का मान है। तो इस तरीके से भी इस trick के द्वारा भी लगा सकते हैं, अगर चाहें तो इस trick से भी इसको सॉल्व आप कर सकते हैं। तो ये दो trick हमने आपको यहाँ पे बताया, तो जो आपको अच्छा लगे उस trick से सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी विद्यालय में 70% लड़के हैं और लड़कियों की संख्या जो है 504 है, तो लड़कों की संख्या ज्ञात करनी। लड़के जो हैं 70% हैं, तो मान लेते हैं यहाँ पे कि कुल विद्यार्थी जो हैं, कुल विद्यार्थी मान लीजिए कि 100% है, ठीक है, कुल विद्यार्थी हम 100% मान लेते हैं। अब इसमें जो है लड़के जो हैं 70% हैं, 70% जो है लड़के हैं, तो लड़कियां कितनी हो जाएंगी, तो 30% लड़कियां हो जाएंगी, क्योंकि टोटल 100 है, तो जब 70 लड़के हो गए तो 30% लड़कियां हो गई। अब हमको निकालना क्या है कि कह रहा है कि लड़कियों की संख्या 504 है, यानी कि 30% जो है ये 504 है, यानी लड़कियों की संख्या 504 है। लड़कियां कितनी है यहाँ पे, ये लड़के हैं, ये लड़कियां हैं, ये लड़कियां हैं, तो 30% यानी 30% जो है 504 है, तो 1% निकाल दीजिए, तो 504 और 30 आकर के डिवाइड कर देगा, तो एक प्रतिशत जो हो गया पाँच सौ चार बटा के तीस हो गया। अब हमको क्या करना है कि निकालना क्या है, लड़कों की संख्या निकालना है। तो लड़के कितने हैं, सत्तर प्रतिशत हैं। तो जब सत्तर प्रतिशत निकालना है, क्योंकि हमको लड़के निकालना है, तो जब लड़के निकालना है तो ये पाँच सौ चार बटा के तीस और सत्तर प्रतिशत निकालना है, तो इससे क्या कर देंगे हम, सत्तर से गुणा कर देंगे, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और इसका मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच सौ चार गुणे सात और बटा के तीन हो जाएगा। और जब इससे जो है हम कटाएंगे इसको तो ये हमारा आंसर जो आ जाएगा ग्यारह सौ छिहत्तर आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है लड़कों की जो संख्या है हमारा ग्यारह सौ छिहत्तर है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी संख्या का सोलह प्रतिशत जब इक्कीस से जोड़ा जाए तो स्वयं संख्या प्राप्त होती है, तो संख्या ज्ञात करिए। ये यूपी टेट दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं कि किसी संख्या का सोलह प्रतिशत जब इक्कीस से जोड़ा जाए तो वो संख्या क्या होता है, स्वयं प्राप्त होता है। तो वो जो है संख्या हमको ज्ञात करना है। तो मान लेते हैं कि वो संख्या हमारा x है, x का जो है सोलह प्रतिशत यानी सोलह बटा के सौ कर देंगे। इसमें क्या किया जाता है, इक्कीस जोड़ा जाता है तो स्वयं वो संख्या प्राप्त होता है, यानी कि x ही प्राप्त होता है। तो अब यहां से इसको सॉल्व कर देंगे। अब इसको कटाएंगे जब हम, तो चार से कटाएंगे सोलह को चार बार में और सौ कटेगा पच्चीस बार में। अब चार का गुणा x में करेंगे तो ये हो जाएगा फोर एक्स अपान नीचे हो जाएगा पच्चीस, और x को जो है इधर लेके आएंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा और प्लस इक्कीस को उधर लेके जाएंगे माइनस इक्कीस आ जाएगा। अब यहाँ से इसको सॉल्व कर देंगे तो यहाँ से जो हो जाएगा पच्चीस का x में गुणा करेंगे तो पच्चीस एक्स और पच्चीस में से चार जब घटेगा तो माइनस इक्कीस एक्स हो जाएगा और बटा में हो जाएगा पच्चीस बराबर माइनस इक्कीस। अब यहाँ से x का वैल्यू निकालेंगे तो x बराबर हो जाएगा, यहाँ पे माइनस इक्कीस दिया हुआ है, अब ये डिवाइड में है, इधर जाएगा तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा और ये इंटू में है, ये आकर के जो है डिवाइड कर देगा, भाग दे देगा। माइनस इक्कीस से माइनस इक्कीस कट जाएगा तो आंसर जो आएगा हमारा पच्चीस आ जाएगा।
तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन जो है हमारा यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन हमारा है, एक परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों में सत्तर प्रतिशत उत्तीर्ण हुए, यदि अनुत्तीर्ण की संख्या जो है चार सौ बीस है तो परीक्षार्थियों की कुल संख्या कितनी है? SSC एमटीएस दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो मान लेते हैं कि कुल जो जनसंख्या जो है, कुल संख्या जो है विद्यार्थियों की, वो मान लेते हैं कि हंड्रेड प्रतिशत उत्तीर्ण हुए हैं। इसमें कितने? सत्तर प्रतिशत जो है पास हुए हैं, उत्तीर्ण हो गए हैं, ठीक है। तो फेल कितने हुए? फेल तीस प्रतिशत हुए, क्योंकि टोटल जो है सौ प्रतिशत है, तो ये जो है फेल हुए तीस प्रतिशत। अब फेल वाले जो अनुत्तीर्ण वाले जो संख्या है वो चार सौ बीस है, यानी फेल वाले कितने हैं? तीस प्रतिशत जो है ये कितने हैं? चार सौ बीस हैं। तो एक प्रतिशत निकाल लीजिए, तो चार सौ बीस और बटा में ये तीस हो जाएगा। जीरो से जीरो कट गया यहाँ पे, और यहाँ पे बचेगा, जब इसको भाग देंगे तो आ जाएगा कितना, तीन से इसको कटाएंगे, तीन एकम तीन, तीन चौको बारह, चौदह बचेगा, यानी एक प्रतिशत जो है चौदह के बराबर है। तो हमको क्या निकालना है? परीक्षार्थियों की कुल संख्या निकालना है। तो परीक्षार्थियों की कुल संख्या कितना है? हमने यहाँ पे माना है कि परीक्षार्थियों की कुल संख्या कितनी है, सौ है। तो सौ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, चौदह गुणे सौ, यानी कि कुल जो परीक्षार्थी हैं वो चौदह सौ है। तो ऑप्शन जो हमारा है यहाँ पे ए वाला सही हो जाएगा, चौदह सौ टोटल यहाँ पे परीक्षार्थी हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी संख्या के साठ प्रतिशत का तीन बटा पाँचवां भाग छत्तीस है, तो वह संख्या क्या है? ये यूपीटेट दो हज़ार सत्रह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो कह रहा है किसी संख्या का, मान लेते हैं कि वो संख्या x है, उसका साठ प्रतिशत का फिर गुणा तीन बटा पांचवा जो भाग है वो कितना है, छत्तीस है। छत्तीस हमने कर लिया। तो अब x गुणे साठ प्रतिशत को हटाएंगे तो नीचे सौ हो जाएगा, गुणे तीन बटा पाँच बराबर हो गया हमारा छत्तीस यहाँ से। अब एक जीरो से यहाँ एक जीरो कट जाएगा, तो बचेगा क्या हमारा यहाँ पे, गुणा कर लेते हैं यहाँ पे, छः का तीन में गुणा करेंगे छतरी हो जाएगा अट्ठारह यक्स और नीचे जो हो गया दस पचे पचास हो गया बराबर छत्तीस। अब यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो अठारह यक्स बराबर हो जाएगा, यहाँ पे छत्तीस दिया है, ये भाग जो है इधर जाएगा तो गुणा हो जाएगा, गुणे पचास हो जाएगा। तो x बराबर जो आ जाएगा छत्तीस गुणे पचास और ये अट्ठारह गुणे में है, बराबर के इधर आएगा तो ये भाग कर देगा। अठारह से कटाएंगे छत्तीस को, ये दो बार में कटेगा तो आ जाएगा दो गुणे पचास यहाँ पे। तो जो x का जो आंसर आ जाएगा, पचास का दो में गुणा करेंगे तो सौ आ जाएगा, यानी कि वह संख्या जो है सौ है, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन है। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर भी करें। तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। Thanks for watching this video.